नमस्कार साथियों, आप सभी लोग देखते होंगे कि जब भी आप लोग Madhya Pradesh के किसी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी करते हैं, जैसे MPPSC हो गया, MPSI हो गया, MP police हो गया, कांस्टेबल की बात कर रहे हैं, या फिर Patwari का हो गया, जेल प्रहरी का हो गया, या आप देखते हैं कि शिक्षक भर्ती होती रहती है Vyapam के जरिए, तो इस तमाम एग्जाम में Current Affairs से अच्छी खासी संख्या में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। और आप लोगों से पहले भी बोल चुका हूं कि आप लोग जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उसके कम से कम 4 से 5 साल पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देखिए, उन्हें पढ़िएगा और उनका मूल्यांकन करिएगा। और मुझे लगता है कि जब आप लोग मूल्यांकन करेंगे तो आपको मालूम चल जाएगा कि कितने क्वेश्चंस Current Affairs से पूछे जाते हैं। तो हम लोगों ने एक साल का आपका भारत का Current Affairs और विश्व का जो भी घटनाएं घटी उनसे आपकी परीक्षाओं के लिए कौन से महत्वपूर्ण पॉइंट हो सकते हैं उनके बारे में विस्तार से बात की हुई है। अब बात आती है, आप लोग कहेंगे भी इस बात को कि Madhya Pradesh के एग्जाम जो भी होते हैं उसमें तो Madhya Pradesh के जो करंट में घटनाएं घटती हैं Madhya Pradesh में उनसे क्वेश्चंस ज़्यादा पूछे जाते हैं। तो आप देखेंगे 2021 का Madhya Pradesh का Current Affairs हम लोगों ने स्पेशल कवर किया हुआ है और ये आपका आज से हम लोग जनवरी 2022 का भी कवर कर लेंगे और फरवरी का भी और मार्च का और अप्रैल का, ठीक है। इस तरह हम लोग हर महीने का कवर करते रहेंगे। और MP Current Affairs के नाम से आपकी एक प्लेलिस्ट सूची बनी हुई है, उसमें जाकर आपकी सभी क्लासें आपको मिल जाएंगी। और आप लोगों को पूरे एक साल का Current Affairs पूरी दुनिया का और भारत का देखना है, जैसे आप लोग सिविल सर्विस में पढ़ते हैं ध्यान में रखते हुए, तो उसके लिए समसामयिकी घटना चक्र 2022 के नाम से एक प्लेलिस्ट सूची बनी हुई है, उसमें जाएंगे आप लोग तो आपको पूरी एक साल की एक कुछ क्लासें आपको मिल जाएंगी, वहां जाकर आप लोग देख सकते हैं। बहुत ही विस्तार से हम लोगों ने बात की हुई है। आज की क्लास आपकी एमपी स्पेशल, एमपी जो एग्जाम होते रहते हैं ना तमाम, उनके लिए बहुत ही जरूरी रहने वाली है, ठीक है। तो चलते हैं, इसमें हम लोग बिना टाइम कोई बर्बाद किए हुए सबसे पहली घटना देखते हैं। Madhya Pradesh में एक घटना हुई, Madhya Pradesh जल महोत्सव हुआ है। क्या हुआ है? Madhya Pradesh जल महोत्सव। Madhya Pradesh के बारे में कुछ पॉइंट जान लीजिए। आप सभी जानते हैं भोपाल इसकी राजधानी। 1 नवंबर 1956 में Madhya Pradesh को राज्य बनाया गया था। 1 नवंबर सन 2000 में से छत्तीसगढ़ को अलग कर दिया गया था Madhya Pradesh से। और आपको बता दूं, जब तक Madhya Pradesh का हिस्सा था छत्तीसगढ़, Madhya Pradesh क्षेत्रफल में सबसे बड़ा राज्य हुआ करता था। अब आपका दूसरे नंबर पर आता है, पहले पर आपका राजस्थान है। यहाँ विधानसभा में आपको 230 सीटें देखने को मिलेगी। कितनी? 230 सीटें हैं। राज्यसभा में आपकी 11 सीटें हैं और लोकसभा में आपकी 29 सीटें हैं। तो आप लोग ये भी याद रखिएगा। और वर्तमान में यहाँ के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान साहब हैं, ये भी आप लोगों को याद रखना होगा, ठीक है।
तो अगर हम लोग Madhya Pradesh जल महोत्सव की बात करें तो हाल ही में Madhya Pradesh में सालाना आयोजित होने वाले, यानी कि हर साल आयोजित होने वाले जल महोत्सव को स्पेन के मैड्रिड नगर में फीचर यानी कि FITUR द्वारा इसे भारत के अद्वितीय जल एवं साहसिक मेला सम्मान से सम्मानित किया गया है स्पेन के मैड्रिड नगर में। ठीक है, तो इसे भारत के अद्वितीय जल एवं साहसिक मेला के सम्मान से सम्मानित किया गया है। और यह आप देखें जल महोत्सव से संबंधित और महत्वपूर्ण तथ्यों की बात करें तो यह नर्मदा नदी के तट पर स्थित खंडवा जिले के हनुवंतिया में आयोजित होने वाला वार्षिक मेला है। कहाँ होता है? एक खंडवा जिले में। कहाँ? खंडवा जिले में एक गांव पड़ता है आपका, कौन सा? हनुवंतिया। इस गांव में आयोजित होता है, हर साल होता है और नर्मदा नदी के तट पर यह गांव आपको देखने को मिलेगा। इसका आयोजन 2016 से प्रतिवर्ष किया जा रहा है। कब से? 2016 से, ये भी याद रखिएगा। और प्रतिवर्ष नर्मदा नदी पर बने इंदिरा सागर बांध के जलाशय में किया जा रहा है। तो आप लोगों को ये भी पॉइंट याद रखना चाहिए कि इंदिरा सागर बांध किस पर है? नर्मदा नदी पर। और इसका आयोजन आपने देखा होगा कि 20 नवंबर, अभी वर्तमान में 20 नवंबर 2021 से शुरू हुआ था, 2021 से, और ये आपका 20 जनवरी 2022 तक चला। ठीक है, और यह साहसिक साहिसिक खेल में रुचि रखने वाले खिलाड़ियों को विभिन्न जल क्रीड़ा जैसे क्रूज, बोटिंग आदि में भाग लेने का अवसर भी प्रदान किया गया है। इसे वर्ष 2017 में भी भारत सरकार पर्यटन मंत्रालय द्वारा राष्ट्रीय पर्यटन पुरस्कार से भी सम्मानित किया जा चुका है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा, कौन सा? Madhya Pradesh जल महोत्सव को भारत के अद्वितीय जल साहसिक मेला सम्मान से इसे सम्मानित किया गया है। फिर आप देखेंगे Madhya Pradesh में अगली घटना है, Madhya Pradesh में औद्योगिक क्लस्टर की स्थापना। Madhya Pradesh में उद्योग धंधे भी जरूरी हैं, आप देखते हैं इससे भी बहुत सारे लोगों को रोजगार भी मिलते हैं। क्या मिलते हैं? रोजगार भी मिलते हैं। क्लस्टर की स्थापना हुई है। तो हाल ही में Madhya Pradesh सरकार के अधीन MSME मंत्रालय ने इंदौर एक नए औद्योगिक क्लस्टर की स्थापना की है। कहाँ? इंदौर। तो इसे भी याद रखिएगा। इंदौर वैसे आप लोग जानते हैं स्वच्छता के मामले में नंबर 1 पर है, और आपने देखा है कि कोचिंग के लिए भी तो आप लोग इंदौर चुनते हैं। यह अपनी तरह का एक अनोखा प्रयास है जिसमें पिछड़े वर्ग के लोगों को उद्यमिता के लिए प्रोत्साहित किया जाएगा और उन्हें इसमें प्राथमिकता दी जाएगी। और इस हेतु भूमि आवंटन की प्रक्रिया फरवरी 2022 तक की जाएगी। और MSME मंत्री श्री ओम प्रकाश सकलेचा जी हैं और इसकी मांग दलित युवा संघ द्वारा प्रस्तुत की गई थी। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। एक क्वेश्चन और पूछा जा सकता है। ये तो क्वेश्चन मुझे लगता है कि Madhya Pradesh के एग्जाम में पूछे जाने की पूरी संभावना है। साथ ही आप देखेंगे कि भारत के किसी भी एग्जाम की तैयारी आप लोग कर रहे हैं उसमें भी पूछा जा सकता है। प्रथम ड्रोन स्कूल, क्या? ड्रोन स्कूल ये कहाँ बना है स्कूल? Drone school. आप देखेंगे कि Madhya Pradesh में प्रथम ड्रोन स्कूल खोला गया है। कहाँ? एमपी में। और Madhya Pradesh का प्रथम ड्रोन स्कूल ग्वालियर में, ग्वालियर कहाँ? ग्वालियर। ग्वालियर शहर आप लोग सुनते हैं, सिंधिया घराने के बारे में आप लोग सुनते होंगे। ग्वालियर में रानी लक्ष्मीबाई की समाधि आप लोगों ने देखी होगी फूलबाग के पास, ठीक है। तो Madhya Pradesh का प्रथम ड्रोन स्कूल ग्वालियर स्थित Madhav Institute of Technology and Science में खोला जाएगा। फिर से सुन लीजिए, Madhav Institute of Technology and Science में खोला जाएगा कौन सा? पहला ड्रोन स्कूल। और इस हेतु MITS तथा इंदिरा गांधी राष्ट्रीय उड्डयन अकादमी के बीच समझौता हुआ है और यह मार्च 2022 तक कार्यरत हो जाएगा। और ग्वालियर के अलावा आप देखेंगे यह सुविधा 4 अन्य शहरों में उज्जैन, भोपाल, इंदौर, सतना में भी प्रदान की जाएगी। कहाँ? उज्जैन, भोपाल, इंदौर, सतना। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। अगला खबर क्या है आपकी? ऐश्वर्य, क्या? ऐश्वर्य प्रताप सिंह, ये कौन है और क्यों चर्चा में है? तो आपको बता दूं कि ये इसलिए चर्चा में है क्योंकि Madhya Pradesh शूटिंग अकादमी के खिलाड़ी हैं ऐश्वर्य प्रताप सिंह। इनका चयन भारतीय टीम में कर दिया गया है। तो ये शूटिंग से जुड़े हुए हैं। ये मिस्र में आयोजित होने वाली जा रही शूटिंग विश्व कप में भारत का प्रतिनिधित्व करेंगे और 50 मीटर राइफल प्रतियोगिता में भाग लेंगे। इससे पूर्व वे टोक्यो ओलंपिक में भाग लेने वाले भारतीय दल के हिस्सा भी रह चुके हैं। और एक खरगोन जिले के निवासी हैं। कहाँ के हैं? खरगोन के। ये भी क्वेश्चंस कई बार पूछ लेता है। खरगोन के हैं। कहाँ के? खरगोन के। तो ये भी याद रखिएगा। फिर आप देखेंगे 2023 में शूटिंग विश्व कप हुआ है, इसके बारे में जान लीजिए। 2023 का शूटिंग विश्व कप होना है, शूटिंग विश्व कप। तो इसके बारे में जान लीजिए, ये Madhya Pradesh में पहली बार 2023 में शूटिंग विश्व कप का आयोजन किया जाना है। और इस हेतु आप देखें भोपाल स्थित राज्य शूटिंग रेंज में 10 करोड़ की लागत से अत्याधुनिक शूटिंग रेंज का निर्माण किया जा रहा है। कहाँ होगा ये? भोपाल में होगा। ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। और ISSF का प्रथम विश्व कप आप देखेंगे 1986 में हुआ था। कब हुआ था? ISSF का प्रथम शूटिंग विश्व कप कहाँ हुआ था? ये 1986 में हुआ था, 1986 में। और आप देखेंगे हर साल प्रति वर्ष 4 बार आयोजित किया जाता है, हर साल 4 बार, ठीक है। तो ये भी याद रखिएगा, 1986 में पहली बार हुआ था। चलिए अब हम लोग गणतंत्र दिवस की बात कर लेते हैं। गणतंत्र दिवस समारोह के बारे में जान लीजिए। गणतंत्र दिवस समारोह, इसके बारे में Madhya Pradesh के सापेक्ष में एक तरह से आप देखिए, सापेक्ष में भी आप लोग कुछ पॉइंट याद रखा करिएगा। समारोह, हाल ही में Madhya Pradesh में आयोजित गणतंत्र दिवस समारोह में प्रस्तुत झांकियों में उज्जैन विकास प्राधिकरण द्वारा प्रस्तुत की गई झांकी को सर्वश्रेष्ठ झांकी का पुरस्कार दिया गया है। ये आप लोगों को जरूर याद रखना चाहिए। किसे? उज्जैन विकास प्राधिकरण द्वारा जो झांकी आई है उसे इसे सर्वश्रेष्ठ झांकी का पुरस्कार मिला है। इसमें ननखेड़ा में विकसित किए गए फ्लैट्स और महाकाल मंदिर प्रांगण में दी जा रही सुविधाओं को प्रदर्शित किया गया है। और आप सभी जानते हैं उज्जैन महाकालेश्वर मंदिर के लिए प्रसिद्ध है। यहाँ आप देखते हैं कुंभ का मेला भी होता है और आपने देखा होगा क्षिप्रा नदी के किनारे बसा हुआ है। और हर साल प्रतिवर्ष गणतंत्र दिवस का आयोजन राज्य की राजधानी भोपाल में स्थित दशहरा ग्राउंड में किया जाता है। और उज्जैन स्थित महाकाल मंदिर में 12 ज्योतिर्लिंगों में से एक अवस्थित है। और इसकी एक अनूठी विशेषता यह है कि एकमात्र दक्षिणमुखी ज्योतिर्लिंग है। और उज्जैन शहर मंगल ग्रह की जन्मस्थली के नाम से भी आप लोग इसे जानते हैं, तो ये भी याद रखिएगा। ठीक है, इसके बारे में तो कुछ पॉइंट आप लोगों को याद रखना चाहिए। क्वेश्चन पूछा जाएगा और आपसे पूछा जाएगा, हमसे नहीं पूछा जाएगा। किससे पूछा जाएगा? आपसे ही पूछा जाएगा। अब बात करते हैं विमुक्ति दिवस। ये क्या होता है? क्या विमुक्ति दिवस? इससे भी क्वेश्चन पूछा जाएगा। अब आप कहोगे कि सबसे क्वेश्चन पूछा जाएगा, तो देखिए कोई पेपर बनाने वाला तो बैठा नहीं है कि वो आपको इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट बता दे, या तो सब इम्पोर्टेंट ही रहते हैं। आप देखेंगे हाल ही में मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान जी द्वारा 31 अगस्त को, कब? 31 अगस्त को, 31 अगस्त को विमुक्ति दिवस के रूप में मनाने की निर्णय लिया है। इसे राज्य निर्माण कर रहे घुमक्कड़ और अर्ध घुमक्कड़ जनजातियों को समर्पित किया गया है और प्रत्येक वर्ष उनके सम्मान में यह आयोजित होगा। और Madhya Pradesh में ऐसी कुल आप देखेंगे 51 जनजातियां, कितनी? 51। और इन जनजातियों से संबंधित लोग अपने जीवन यापन के लिए एक नित्य स्थान से दूसरे स्थान में विचरण करते रहते हैं, जिनके कारण इन्हें उपाधि दी जाती है। और आप देखते हैं कि इस तरह के लोग आपने देखा होगा कि कई जगह घूमते रहते हैं, अपना जीवन यापन चलाते रहते हैं, तो ये भी याद रखिएगा। अगली घटना है क्या? हरि नारायणचारी मिश्र। ये कौन है? नारायणचारी मिश्र, इनके बारे में जान लीजिए। ये आपको बता दूं, इंदौर के पुलिस कमिश्नर को आगामी 15 अगस्त समारोह में राष्ट्रपति द्वारा पुलिस मेडल दिए जाने की घोषणा की गई है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। ये इंदौर के पुलिस कमिश्नर हैं और यह घोषणा विगत माह जनवरी की 25 तारीख को की गई थी। और उन्होंने इस पद से पूर्व इंदौर के आईजी और डीआईजी के पद भी संभाला हुआ है। इन्हें संजीवनी हेल्पलाइन की नींव रखने के लिए सराहा जाता है, जो कि आत्महत्या की दर को कम करने का एक अनूठा प्रयास है। और आप सभी जानते हैं कि आज के समय में आत्महत्या, सुसाइड कुछ ज़्यादा ही देखे जा रहे हैं, तो राष्ट्रपति पुलिस मेडल इन्हें दिया जाएगा। कौन है? हरि नारायण मिश्र। ठीक है, फिर आप देखें कवि प्रदीप सम्मान, क्या कवि या कवि प्रदीप सम्मान, ये क्या है? आप देखेंगे कि हाल ही में सत्यनारायण सत्तन को, किन्हें? सत्यनारायण, ये नाम तो आप लोगों को याद रहेगा बहुत अच्छे से, सत्तन को 2021 का राष्ट्रीय कवि प्रदीप सम्मान पुरस्कार दिया गया 2021 के लिए, ठीक है। ये भी आप लोग याद रखिए, इस तरह के क्वेश्चंस भी कई बार पूछ लेता है। सत्यनारायण को उनकी अनुयायी गुरुजी के नाम से भी पुकारते हैं और ये इंदौर के निवासी हैं। कहाँ के निवासी हैं? इंदौर के निवासी हैं, ठीक है। और यह सम्मान प्रदीप सम्मान की शुरुआत 2000 में हुई थी। कब? सन 2012 में हुई थी इनकी इसकी शुरुआत, ठीक है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। यह सम्मान Madhya Pradesh के लोकप्रिय कवि प्रदीप जी की स्मृति में शुरू किया गया और इस सम्मान के अंतर्गत आप देखेंगे 2 लाख रुपए की राशि प्रदान की जाती है, 2 लाख। तो सत्यनारायण सत्तन को इस बार का 2021 का मिला है, ठीक है। एक सखी सहेली, ये क्या है? सखी सहेली, इसके बारे में सखी सहेली ये क्या है? तो आपको बता दूं कि खरगोन जिले के जमाली नामक स्थान की 10 आदिवासी महिलाओं का एक सौ सहायता समूह है और इस समूह का नेतृत्व कौन कर रहा है? रंजना चौहान कर रही हैं। इनका नाम भी याद रखिएगा, पूछा जा सकता है, रंजना चौहान कर रही हैं इसका नेतृत्व, ठीक है। और आप देखेंगे इस समूह द्वारा लघु स्तर पर साबुन निर्माण का उद्योग शुरू किया गया है और इस साबुन को इन्होंने खरगोन का अपना साबुन के नाम से प्रसारित किया है। और खरगोन Madhya Pradesh की पश्चिमी निमाड़ अंचल का भाग है। यह अपने कपास उत्पादन में योगदान के कारण सफेद सोने की भूमि के नाम से भी आप लोग खरगोन को जानते हैं। किसे जानते हैं? खरगोन को जानते हैं। तो खरगोन जिले में हो रहा है ये काम, ठीक है। अगला है मुन्ना टाइगर। मुन्ना टाइगर ये क्यों चर्चा में है? कोई कारण तो होगा जब आप देखिए ये चर्चा में है मुन्ना टाइगर। तो आपको बता दूं कि हाल ही में Madhya Pradesh के बालाघाट में स्थित मोती पार्क नामक उद्यान में एक बाघ और एक मशरूम की 3D image का अनावरण किया गया है। कहाँ? बालाघाट में। बालाघाट में। और आपको बता दूं कि मोती पार्क एक उद्यान है, वहीं की बात हो रही है, तो ये भी आप लोग याद रखिए। इस कलाकृति की विशेषता यह है कि यह पूर्णतः घरेलू प्लास्टिक वेस्ट पर आधारित निर्माण है। और मुन्ना टाइगर जिसे मुन्ना टाइगर, जिसे आप लोग T17 के नाम से भी जाना जाता है, वास्तव में मंडला जिले के कान्हा राष्ट्रीय उद्यान का एक प्रसिद्ध बाघ था ये, और इसे बाघ को आप लोग बिग डैडी के नाम से भी पुकारा जाता था। किसके नाम से? Big daddy. तो ये भी इसका नाम याद रखिएगा। और ये आप देखेंगे बालाघाट एक नक्सल प्रभावित क्षेत्र भी है और यह जिला अपनी तांबा और अभ्यक उत्पादन करने वाले खदानों अर्थात मलाजखंड व भारवेली के लिए भी विश्व विख्यात है। और कान्हा Madhya Pradesh के 11 राष्ट्रीय उद्यानों में से एक है, जिसे 1955 में, कब? 1955 में प्रोजेक्ट टाइगर भी चलाया जा रहा है जहाँ से। कान्हा यहाँ पाए जाने वाले बारहसिंगा के लिए विख्यात है, जो वास्तव में हिरन की एक प्रजाति है जो सिर्फ यहाँ पाई जाती है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। आगे क्या है? अगली खबर है आपकी बदनावर पक्षी गृह। बदनावर वर पक्षी गृह, गृह मतलब घर, अब ग्रह पृथ्वी ग्रह यानी कि घर तो है हमारा। तो आप देखेंगे यह 60 फीट ऊंचा टावर है जिसका निर्माण धार जिले के बदनावर गौशाला प्रांगण में किया गया है। कहाँ? धार में, धार जिले में, ठीक है। तो ये भी याद रखिएगा। और इसका निर्माण गौमाता सेवा संस्थान द्वारा पक्षियों के संरक्षण के उद्देश्य से किया गया है। इस पक्षी गृह का लोकार्पण केंद्रीय उद्योग मंत्री श्री राजवर्धन सिंह ने के द्वारा किया गया है। धार अन्य कारणों से, जैसे यहाँ पर प्राचीन संस्कृति मंदिर पीथमपुर आदि के लिए भी प्रसिद्ध है धार जिला। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। इस तरह से आपकी जनवरी महीने की जो भी घटनाएं थी उन्हें हम लोगों ने एक एक करके देख लिया है। अब अगली क्लास में हम लोग फरवरी महीने की जो भी घटनाएं रहेंगी Madhya Pradesh से, उनसे आपकी परीक्षाओं के लिए कौन कौन से महत्वपूर्ण पॉइंट हो सकते हैं, किस तरह के क्वेश्चंस बन सकते हैं, उन पर हम लोग बात करेंगे, ठीक है।